तो शेनिवार को दिल्ली विधान सभा के चुनाव शान्ती पूर्ण संपन हो गए और दिल्ली पुलिस की कड़ी सुरक्षा के बीच मत डालेक है साथ ही एवियम मशीनों को दिल्ली पुलिस की कड़ी निकरानी में रखा गया है दिल्ली विधान सभा का चुनाव शान्ती पूर्ण संपन हो चुका है और सारे उमीदवारों का जो एक तरीके जो भाग्या है एवियम में बंद हो चुका है वही मैं आपको बताना चाहूँगा इस वक्त मैं सेंटर दिल्ली के एक काउंटिंग सेंटर की बाहर माजूद हूँ लगबग बताया जा रहा है कि छे विधान सभा की जो एवियम मशीन है उस एवियम मशीनों को स्कूल में कड़ी सुरक्षा की बीच में रखा गया है क्योंकि सत्र सीटों पर छे सो बत्र उमीदवाद अपना भागिया अजमार रही है जिन का फैसला दिली के एक करोड़ सेंतालिस लाक मत दाता होने कर दिया है अब ग्यारा फ़र्वरी को एवियम खुलेगी और जनता का फैसला सामने आएगा तो आप तस्वीरों में देख सकते हैं रात का वक्त है मैं सेक्योर्टी की बात करूँ तो मैं आपको सेक्योर्टी में सुरक्षा में दिखाने चाहूँगा आप उपर तस्वीरों में देख सकते हैं जो SSP के जवान हैं मचान पे तैनात हैं बकाईदा अत्याधूनिक हत्यार से लैस हैं और वही मैं आपको दूसरी और तस्वीरों में दिखाना चाहिए तो देख सकते हैं क्योंकि जहां एक तरह राज़नी दिल्ली में ठंड पड़ दिया तो वहीं दूसरी और जो दिल्ली पुलिस के जवान है वह भी बकाईदा रात के वक्त तैनात हैं एक तरीके से अतियार से लैस नज़र आ रहे हैं तो आप तस्वीरों में देख सकते हैं क्योंकि जिस तरीके सेक्योर्टी में रखा गया है चाह दिन हो चाह रात हो जब तक ग्याराफ और जब तक रिजल्ट अनाउंस नहीं होता तब तक जो एवियम मशीन है ऐसे ही कड़ी सुरक्षा के बीच में रहीगी और आप तस्वीरों में देख सकते हैं दिल्ली पुलिस कर्मी रात के वक्त